प्रोफेसर धर्मेंद्र शर्मा जी से समय समय पर देश के विभिन्न हिस्सों में मिल सकते हैं।
गिरिनन्दिनि नन्दितमेदिनि विश्वविनोदिनि नन्दिनुते गिरिवरविन्ध्यशिरोधिनि वासिनि अयि गिरिनन्दिनि नन्दितमेदिनि विश्वविनोदिनि नन्दिनुते गिरिवरविन्ध्यशिरोधिनि वासिनि।
अन्य दिनों में शर्मा जी अधिकतर दिल्ली में रहते हैं।
नमस्कार, जय मां इंद्राक्षी। इंद्राक्षी धाम में दर्शकों आप सभी का हम हार्दिक स्वागत करते हैं। आज के दिन जिन जातकों का जन्म दिवस है, मैरिज एनिवर्सरी है, उन सभी को हमारी तरफ से बहुत बहुत शुभकामनाएं। आज का पंचांग 19 नवंबर 2019, दिन मंगलवार, कृष्ण पक्ष, महीना मार्गशीर्ष, संवत 2076, तिथि सप्तमी, नक्षत्र आश्लेषा, राहु काल 3 से 4:30 के बीच, दिशाशूल उत्तर दिशा। अब देखो, हमारे जीवन में नाना भांति के सुख आते हैं, नाना भांति के दुख आते हैं, और इन सुख और दुख का आधार हमारा है प्रारब्ध। और प्रारब्ध के कुछ नमूने आपकी हथेली में भी होते हैं। जन्म पत्रिका में आपके ग्रहों का भी ब्यौरा होता है। आपकी जन्म पत्रिका आपके जन्म के बारे में बताती है, आपके जीवन के बारे में बताती है, आपके प्रारब्ध के बारे में बताती है, आपके भविष्य के बारे में बताती है। ऐसे इंसान के हाथ की रेखाएं हैं। बहुत लोग ऐसे हैं जिनके पास डेट ऑफ बर्थ, जन्म समय आदि सही से नहीं है, तो कहीं ना कहीं इंसान अपने हाथ की रेखाओं से भी अपना कल, अपना अतीत, अपना आज जान सकता है। उसी में से एक रेखा होती है जिसका नाम होता है लक लाइन, फेट लाइन। इंसान की हथेली के बीचों बीच मणिबंध से, यहाँ ये मणिबंध होता है कलाई के पास, इस मणिबंध से ऊपर की तरफ सीधी सीधी तरफ बिल्कुल सीधी एक रेखा चलती है और वो रेखा मिडल फिंगर, मध्यमा उंगली के नीचे तक पहुंचती है। हमारी हाथों में जो ये मध्यमा उंगली होती है, मिडल फिंगर, इसके नीचे तक वो रेखा आती है, इसके ऊपर नहीं जाती है। अगर इसके ऊपर ये रेखा चढ़ जाए तो उस रेखा का फल निष्फल हो जाता है, बेकार हो जाता है। अब देखो, यही फेट लाइन, यही भाग्य रेखा जिसका नाम है भाग्य रेखा, इंसान के भाग्य में चार चांद लगाती है। यही भाग्य रेखा अगर अत्यधिक कमजोर हो तो इंसान के भाग्य के साथ दुर्भाग्य भी जोड़ देती है।
आपकी हथेली में अगर ये भाग्य रेखा अत्यधिक कटी हुई है, अब सीधी भाग्य रेखा है उसमें कट लगे हुए हैं, या भाग्य रेखा टूटी है फिर आगे चली है, टूट गई फिर आगे चली, ऐसे गैप आ गया, मतलब ऐसे भाग्य रेखा थी सीधी और उसमें ऐसे गैप आया जैसे हड्डी टूट जाती है कई बार व्यक्ति की, फिर वो रेखा सीधी चली, फिर गैप आया, फिर सीधी चली, यानी कि धागे की तरह कई स्थानों पर यदि व्यक्ति की हथेली की भाग्य रेखा टूटती है, दुर्भाग्य को जन्म देती है। व्यक्ति अपने जीवन में जितना सफल होना चाहता है, जितना अथक प्रयास करता है, उसके वो प्रयास कहीं ना कहीं काम नहीं आते। बहुत व्यक्ति ऐसे हैं भाग्य का खाते हैं, बहुत व्यक्ति परिश्रम का खाते हैं, बहुत व्यक्ति दूसरों से मांग करके खाते हैं। नाना भांति के हम लोग इस संसार में विचरण करते हैं, नाना भांति की सुख सुविधाओं से भी हम कई बार वंचित रह जाते हैं और बहुत बेहतरीन सुविधाओं के साथ भी कई बार हम अपना पूरा जीवन निर्वाह कर जाते हैं। हर व्यक्ति के जीवन पर इन ग्रहों का प्रभाव आता है, इसीलिए शास्त्रकार कहते हैं, ऋषि कहते हैं कि हमें कहीं ना कहीं इन ग्रहों को मेंटेन करना चाहिए, इन ग्रहों का उपाय करना चाहिए। व्यक्ति अपने आप को सौंदर्य दिखाने के लिए नाना भांति के सौंदर्य साग सामान यूज़ करता है। रसोई में खाना बनाने के लिए पूरा अच्छे से दिमाग लगाया जाता है कि भोजन स्वादिष्ट बने। व्यक्ति सफ़ेद बालों को उजला कर लेता है, कभी डाई करेगा, कलर करेगा, कभी कुछ करेगा, कंघी करेगा, शैम्पू करेगा, और तो और हेयर वर्कशॉप में जाकर भी विभिन्न प्रकार के वर्क कराता है। जब एक बालों को संवारने के लिए नाना भांति की चीज़ें हम प्रयुक्त में लाते हैं, तो हम अपने भाग्य को क्यों ना संवारने के लिए भी कुछ प्रयास कर लें। तो आज का मुद्दा यही है, अगर किसी की हथेली में ये भाग्य रेखा टूटी हुई है तो ये इंडिकेट देती है कि कहीं ना कहीं ये इंगित करती है कि आपके जीवन में कहीं ना कहीं उस वक्त कोई समस्या आएगी। अब ये देखा जाता है आपकी हथेली में कि वो वक्त कब है, दस साल बाद, बारह साल बाद, इस सन में, इस सन में या किस समय में। ये सारी रीडिंग हो जाती है इंसान की हथेली से कि भाई डेढ़ साल बाद कुछ आपदाओं का सामना करना पड़ेगा, या एक व्यक्ति बहुत अच्छे से प्रयास कर रहा है, बहुत मेहनत कर रहा है अपने किसी प्लान को लेकर के कि बस कामयाब हो जाऊंगा, और वहीं पर उस भाग्य रेखा में गैप हो, भाग्य रेखा टूटी हो, भाग्य रेखा को कुछ रेखाएं काटती हों, तो बहुत मुश्किल हो जाता। और कई बार हम कह नहीं देते कि ऐसा हमने क्या अपराध किया है कि सबका काम बन जाता है, हमारा काम नहीं बनता। ऐसा हमने क्या किया कि हम किस प्रकार के जीवन के साथ अपने जीवन को गुजार रहे हैं, कैसा समय हमारा चल रहा है। कई बार ऐसा ऐसा भी लगता है कि मानो संसार में सबसे वृष्ट, सबसे खराब समय हम भुगत रहे हैं। लगता है ना अनेकों बार ऐसा। तो इंसान की हथेली में बनी ये भाग्य रेखा उसके भविष्य का एक बहुत बड़ा प्रतिबिंब है, आईना है, मिरर है। हमें उस वक्त में क्या उपाय करना चाहिए, कैसे। अब ये नहीं समझिएगा आप शनि रेखा, इसको शनि रेखा भी कहते हैं, सैटर्न लाइन भी कहते हैं इसको। जरूरी नहीं कि हम उस वक्त में शनि के उपाय करें। हमारी दैनिक साधना, हमारे गुरु का दिया मंत्र, हमारी विभिन्न प्रकार की मंत्र ताकतें, शक्तियां उस समय को अच्छा बनाने का काम करती हैं। बस पहचान हो जाए कि देखो समय ऐसा आने वाला है, तैयार हो जाए। बरसात से पहले एक चींटी भी अन्न के दाने अपने बिल में, बिल में सजोने लगती है। चिड़िया भी अपने घोंसले में तिनके सजोने लगती है। व्यक्ति भी अपने बुरे समय के लिए एक एक रुपया जोड़ने लगता है। होता है ना, बादल गरजने से पहले व्यक्ति छतरी का, छाते का इंतजाम करने की फिराक में लग जाता है, कहीं अगर जाना हो तो। तो ऐसे ही ये बादल रूपी जो गर्जना इंसान की हथेली में होती है, उस वक्त में यदि हम कुछ दैवीय उपाय करें, हम ईश्वर का सहारा लें, हम अपने गुरु महाराज की शरण में रहें, तो कहीं ना कहीं हमारे जीवन की नैया पार हो जाएगी। ये माना कि हिचकोले आएंगे, नैया डगमगा सकती है, लेकिन नैया डूबेगी नहीं, हम पार हो जाएंगे। तो इसीलिए दर्शकों, ज्योतिष एक बहुत बड़ी सच्चाई है, तरीके से किया जाए तो। और करप्शन, कहाँ नहीं करप्शन हुआ, किस क्षेत्र में करप्शन नहीं है। बहुत लोग उंगलियां उठा देते हैं, भाई ज्योतिष में हम लुट गए, हमारे साथ ऐसा हो गया, हाँ हम ऐसे हो गए। तो देखो भाई, क्षमा चाहूँगा, करप्शन हर क्षेत्र में है। हर क्षेत्र में करप्शन आज अपना परचम लहरा रहा है। किसी भी क्षेत्र में चले जाइए आप, किसी भी क्षेत्र की बात कर लीजिए, करप्शन कहीं ना कहीं अपने पैर पसार लेता है। ऐसे ही कहीं ना कहीं हम कई बार हमारे साथ भी ऐसा हो जाता है। तो आपको मैं इसीलिए पग पग पर संभालने का प्रयास करता हूँ। इतना बड़ा इंद्राक्षी धाम का ये परिवार, लाखों की संख्या का ये परिवार, फिसले ना, ताकि आप उस समय जब आपको दिखे अरे मेरे हाथ में तो ये भाग्य रेखा कई स्थानों पर टूटती है और मेरा समय भी अच्छा नहीं चल रहा है, उस वक्त में मैं अपने मंत्रों को और बढ़ा दूं। जब दिए की लौ में तेल खत्म होने लगता है तो वो दिए की लौ और अत्यधिक प्रकाशवान हो जाती है। आखिरी बूंद तक दिया अंधेरे से लड़ता रहता है। ऐसे ही उस वक्त में हमें भी सजग रहना चाहिए। हम मंत्र रोज पढ़ते हैं, अच्छी बात है, गुरु जी से रोज मिलते हैं, अच्छी बात है, गुरु जी की बातों को रोज सुनते हैं, अच्छी बात है, उनके क्रियाकलाप के लिए हम आगे बढ़ते हैं, अच्छी बात है, लेकिन उस आड़े वक्त में और सजग हो जाना चाहिए। जब चोर घूमने लगे तो पहरेदार और सजग हो जाते हैं और पहरा और बढ़ा दिया जाता है। बस आप मत ढूंढिए किसी एस्ट्रोलॉजर को। आपकी हथेली में यदि बहुत ज़्यादा कट इस भाग्य रेखा में लगे हैं तो देखो आप गुरु दीक्षा कहीं ना कहीं से ले लें, और जिन्होंने गुरु दीक्षा ले रखी हो तो अपने गुरु के मंत्र को प्रगाढ़ता के साथ पढ़ना प्रारंभ कर दें। अपने इष्ट मंत्र को, जो भी आपका मंत्र है, देवी मंत्र है, देवता मंत्र है, सूर्य मंत्र है, गायत्री मंत्र है, दुर्गा मंत्र है, कृष्ण मंत्र है, भैरव मंत्र है, शिव मंत्र है, एक्स वाई जेड कोई भी मंत्र आप पढ़ते हैं, बस अपने मंत्र में अपनी पूरी जान उड़ेल दीजिएगा। पूरा प्रयास करके अपनी मंत्र साधना को अच्छे से करिएगा, ये बुरा वक्त एक लाख एक परसेंट व्यतीत हो जाएगा। और हथेली में यही भाग्य रेखा यदि स्वच्छ हो, अच्छी हो, तो वास्तव में व्यक्ति को राजा बना देती है, वास्तव में व्यक्ति को शहंशाह बना देती है। बहुत लोग जाते बाद में काम पहले हो जाता है, सोचते बाद में काम पहले हो जाता है, सोचते बाद में वो चीज़ मिल जाती है। और बहुत लोग सोचते सोचते जीवन गुजार देते हैं, वो चीज़ नहीं मिल पाती है। क्यों? भाग्य की बात है ना, और यही भाग्य रेखा आपकी हथेली में है। तो मेरे दर्शकों, आप सजग रहें, ईमानदारी के साथ अपनी मंत्र साधना को यूं ही करते रहें। आपकी हथेली में भाग्य रेखा में कहीं भी कट लगा हो, डरने की आवश्यकता नहीं है, बस कुछ करने की आवश्यकता है। ईश्वर आपके साथ हैं, आपके गुरु आपके साथ हैं, आपकी दैवीय शक्तियाँ आपके साथ हैं, सब कुछ जीवन में आपके अच्छा होगा। Be positive.
और अत्यधिक गहराई में जाने वाली बात है तो कोई अच्छे पामिस्ट आपके आसपास हो जिन्हें हाथ देखना अच्छे से आता हो, तो आप उनसे उपाय जान लें और वो उपाय भी आप ज़रूर कर सकते हैं। आइए दर्शकों, समय हो चला आज की ध्यानमाला का। आज की ध्यानमाला में जुड़ते हैं भगवान श्री कृष्ण।
ॐ करारविन्दे न पदारविन्दं मुखारविन्दे विनिवेशयन्तं वटस्य पत्रस्य पुटे शयानं बालामुकुन्दं मनसा स्मरामि। बालामुकुन्दं मनसा स्मरामि। कस्तूरीतिलकं ललाटपटले वक्षस्थले कौस्तुभं नासाग्रे वरमौक्तिकं करतले वेणुकरे कङ्कणं सर्वाङ्गे हरिचन्दनं सुललितं कण्ठे च मुक्तावले गोपास्ति परिवेष्टितो विजयते गोपालचूडामणि। शान्ताकारं भुजगशयनं पद्मनाभं सुरेशं विश्वाधारं गगनसदृशं मेघवर्णं सुवाङ्गं लक्ष्मीकान्तं कमलनयनं योगवृद्ध्यानगम्यं वन्दे विष्णुं भवभयहरं सर्वलोकैकनाथम्।
कवच बना लें, ध्यान करें भगवान श्री कृष्ण का, आपके सभी मनोरथ ईश्वर की कृपा से पूर्ण हो। ओम बोलते हुए नेत्र खोलने सामान्य हो जाए। देखो दर्शकों, जो हमारे नए नए दर्शक रोज जुड़ते जा रहे हैं, जिस वक्त ये साथ ध्यान माला आती है उस वक्त समय मिले तो कटोरी में जल रख लें, मौका हो तो, और वो कटोरी का जल बाद में घर में छींटे मारा करें, थोड़ा पी भी लिया करें। और यदि ऐसा संभव नहीं है, आप बस में हैं, ट्रेन में हैं, सफ़र में हैं, घर हैं, बाहर हैं, परदेश में हैं, विदेश में हैं, कहीं भी हैं, तो आप केवल इस ध्यान माला से ज़रूर जुड़ा करें। हमारी बातें सुने ना सुने, हमें इतना तूल दें ना दें, लेकिन इस ध्यान माला में जब भगवान की बात आती है तो ईश्वर से ज़रूर जुड़ा करें। और अपने धर्म के नाते मैं सभी को एक काम सौंपता हूँ कि कोशिश ये करें कि इस प्रकार की जो भी वीडियोज़ आती हैं हमारी, जहाँ आपको जो वीडियोज़ आपके मन को भाती है, जो आपको लगती है कि इसमें एक अच्छा संदेश है, वो वीडियो आप शेयर ज़रूर कीजिए। बेटा को, बेटी को, नाना को, नानी को, काका को, काकी को, किसी को भी कीजिएगा, दोस्त को कीजिएगा। अच्छी बातें हमेशा शेयर कर लेनी चाहिए और कोशिश करें कि इस परिवार को और बढ़ाएं, हिंदुज़्म को और फैलाएं। जहाँ जहाँ तक हमारी आवाज़ आती है, आप अपने दोस्तों को, मित्रों को, परिवार को, साथी को, संघ को, साथी को कहिए कि इस चैनल को सब्सक्राइब करें। धीरे धीरे उनको आदत पड़ जाएगी सुनने की। और एक बात कहें, आज पहली बार आपसे मन हो रहा है कहने का, एक बार हमें कोई सुन ले, इतना हमें विश्वास है उस जगदम्बा पर, माँ इंद्राक्षी पर, भवानी पर। एक बार हमें कोई सुन ले तो वो हमें सुनेगा ज़रूर, इतना हमें विश्वास है। क्यों? आप हमसे बहुत प्रेम करते हैं, आप हमसे बहुत जुड़े हुए हैं। बहुत लोग हमें बहुत दुआएं देते हैं। हम कई बार जब समय मिलता है, वैसे तो देखो हमारा स्टाफ ये सारे कार्य करता है, जब कभी समय मिलता है तो यदा कदा आपके कमेंट्स ज़रूर देख लेता हूँ। तो बड़ा हमें दुआएं देते हैं लोग, आपकी आयु लंबी हो, आप खुश रहें, तो बड़ा अच्छा लगता है भाई। हमें भी तो आपकी दुआओं की, गुड विशेष की आवश्यकता है, है ना। हम भी आपकी तरह एक इंसान हैं, हम भी आपकी तरह ही हैं, है ना। हम में आप में कोई भेद नहीं है। तो ये तो बहुत अच्छी बात है कि आदान प्रदान दुआओं का, प्रसन्नताओं का आपस में चलता रहना चाहिए। खैर, सभी को बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ। आप सबकी मेहनत लगन से एक बहुत बड़ा विशाल परिवार हम लोग बनाएंगे। आप लोगों को जोड़ने का इससे प्रयास करें। और यदि आप हमसे व्यक्तिगत तौर पर मिलना चाहते हैं या कहीं दूर दराज रहते हैं तो आप संस्थान में कॉल अपॉइंटमेंट भी ले सकते हैं। इन्हीं शब्दों के साथ हम अपनी वाणी को विराम देते हैं। जय माँ इंद्राक्षी।
मेरी बहुत दिन से दिली इच्छा थी कि आप जैसे कोई मुझे धर्मात्मा पर महापुरुष मिले और मैं वहाँ जाके जुड़ के और देश समाज से के लिए कुछ कर पाऊँ। कई चीज़ें हैं समाज में, समाज सेवा में भी मन में वो शांति नहीं मिली, जैसा आप समझ सकते हैं कि बहुत सारी गड़बड़ियाँ भी रहती हैं। आज का अनुभव यही है कि मुझे आस लगता है कहीं सही रास्ता मिल गया है, सही मंजिल मिल गई है, जो मैं करना चाहती थी शायद अब मैं कर पाऊँगी। Thank you.
किसी भी समस्या के समाधान के लिए मिले प्रसिद्ध हस्तरेखा एवं vastu विशेषज्ञ प्रोफेसर धर्मेंद्र शर्मा जी से। नोट: शिविर में भाग लेने हेतु एवं व्यक्तिगत रूप से मिलने के लिए कॉल करने का समय सुबह 10 बजे से शाम 6 बजे तक। हमारे विभिन्न ज्ञानवर्धक कार्यक्रम देखने के लिए आप हमें अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख सकें हमारा कार्यक्रम सबसे पहले। और अधिक जानकारी के लिए फेसबुक पेज को लाइक करना ना भूलें।